जैसा कि आप इंडियन एक्स्प्रेस की कटिंग आप देख सकते हो वाई UK सुप्रीम कोर्ट रिजेक्ट टॉरीज पॉलिसी टू सेंड अंडॉक्युमेंटेड आसाइलम सीकर्स टू रवांडा सर ये UK, रवांडा क्या इस्टोरी है इसको आपको मैं बहुत ही डिटेल में और क्रिस्प मैनद में आपको समझा दूँगा डिटेल भी होगी, क्रिस्प भी होगी कि आपका काम भी हो जाएगा और बहुत ज़दा आपको information और knowledge भी नहीं लगेगे चलिए, सबसे पहले तो पेपर में ये पुछा जा सकता है, रवांडा पॉलिसी है क्या आप देखते होगे कि UK है, जो यूरोप वाला रीजन है, वहाँ पे बहुत सारे refugees जैसे इराक है, सीरिया है, लेबनॉन है, तो वहाँ सारे बहुत सारे refugees maintenance ही पार करते हुए, फ्रांस में जाके English Channel को पार करते हुए, कहां पहुच जाते हैं, UK में वहाँ पे शरण ले ले लेते हैं, शरणार्थी बन जाते हैं, रोहिंग्या वाला इशू आपने सुनोगा बंगलादेश महानवार वाला वैसे ही, जैसे बंगलादेश महार से इंडिया में लोग आ गए, उसी तरीके से इराक, सीरिया, यह सर ऐसे एरिया हैं, जो बहुत ज़्यादा होस्टाइल कंट्रीज हैं, बहुत ज़्यादा इन्होंने कस्ट जहला हुआ है, तो वहाँ के जो लोग हैं, यहाँ पे चले आते हैं, अपनी अच्छी लाइविस्टाइल जीने के लिए तो यूके की गवर्मेंट ने क्या किया, एक उन्होंने प्लान निकाला रवांडा पॉलिसी, कि वहाँ पे जो भी इल्लीगल इमिग्रेंट हैं, उनको एक असाइलम दिया जाएगा, यानि कि उनको शरण ग्रह दिया जाएगा, शरणार्टी ग्रह बनाया जाएगा, कहाँ पॉलिसी या रवांडा पॉलिसी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, बोरिस जॉनसन जब थे, तब ये बना हुआ था, ठीक है, मगर अभी क्यों न्यूस में रहा है, इसलिए न्यूस में रहा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने मना कर विया कि नहीं, जो भी इमिग्रेश जानने वाले, तो युनाइटेट किंग्डम हैस साइंड डील विद रवांडा तुसेंड़ को, अब ये बात करता हूँ, एक साल, देड़ साल पहले की, आपकी जो न्यूस केटिंग दिखाईए, अभी मुश्किल से एक या दो दिन पुरानी है, ठीक है, सुप्रीम प्राइम मिनिस्टर बॉरिस जॉंसन, इस समय रिशी शुनाक है, क्योंकि एक साल पुरानी स्की में, सेब काउंटलेस लाइफ से बता रहे हैं, ये अपनी दर्व से बता रहे हैं, कि हम लोग वहां भेज देंगे, ताकि human trafficking कम हो सके, ठीक है, मगर रवांडा में जाके वहा यानिकि जो मानब तसकरी है, उसको कम करेंगे, मगर एक तरीके से खुदी मानब तसकरी कर रहे हैं, ऐसा सुप्रीम कोड ने भी बोला, और जो UNHRC, United Nations Human Rights Council है, वहां के जो head थे, वहां के जो ministers थे, उन्होंने भी सेम बात को दोराया, The main target of the scheme, men arriving on boards और lorries, ऐसे लोगों को, जो की fairies से, यानिकी boards, English channel को, जैसे की France पर, आपको map में दिखाता हूँ, यह देखें, map, map में आप देख पाओगे, यह है UK, तो यह English channel है, यह है France, तो France असे लोग यहाँ पर, Mediterranean Sea से France पर आते हैं, तो France पर illegally, चाहे boats से, चाहे उन ट्रक से, वो करके यहाँ UK में चले जाते हैं, तो इन ही लोगों को कहाँ भेजा जाएगा, रवांडा के अंदर भेजा जाएगा, क्याई बात लियर होगई, कि नहीं क्लियर होगई, चले, तो जब यह स्कीम आई दी, तो उन्हें मोला था कि एक साल के अंदर, खैर, अभी यह लागू नहीं हुई है, क्याई बात प्यार होगई, मैप में आप देख सकते हो, UK से लेके पूरा का पूरा यहाँ तक है, ठीक, चले, अच्छा, the time supported that it could be potential cost, लगभाग यह 20 million dollars, इतने रुपए हर immigrant पे 20,000 euro, 20,000 euro हर रवांडा पे खर्च करेंगे, टोटल यह कितने euro का budget है, कितने euro की scheme है, 120 million dollars की है, कि रवांडा जो UK की government है, वो रवांडा को देगे, और रवांडा भी किस लारच में कि उसको यह पैसा मिल ज करेंगी, अच्छा, क्या, how many countries refuses to enter UK via the channels, कितने, लगभाग 28,000 people enter the UK in votes from 85,000 in 2020, last year की बात करें, यानि कि 2022 की बात करें, है न, तो 2022 में पचासी सो थे, तो इस साल 28,000 हो गए, क्यों, एक तो मेडिटेरियन सी से, और युक्रेन से आई हुए कई सारे लोग थे, सीरिया में, जजबुल्ला, और हूती रिबल्स में भी जो अटेक कर दिया, तो वहां के जो refuse थे, वो भी UK की तरफ भाग रहे थे, है न, अपनी जिन्दगी को बहतर बनाने के लिए, तो 85,000 हो गए, 28,000 हो गए, इस वजए से भी ये कदम उठाना पड़ा, ठीक है, क्या यह बात समझ म में भी एक policy AC मनाई थी, and in 2013, it hardened its immigration law to deny resendment visas to asylum seekers arriving by vote, देखिए, UK जो है, उसकी असल में प्रॉब्लम ही यही है, कि हम लोग के भारत के साथ भी वो free trade agreement नहीं कर पा रहे है, क्यों, कारण उसका है, क्योंकि वो, इंडिया कह रहा है कि हमारे कई सारे जो व्यापारी है, या पिर कई सारे जो students है, उनको वहाँ पे permanent resistance देने का वादा करिए, है ना, उनको free visa देने की, मतलब visa on arrival देने की सुविदा रखिए, या फिर visa को हटा ही दीजे, मगर जो UK है, UK की government के उपर जो वहाँ की जनता है, उसका दबाव चल रहा है, क्या कह रहा है, कि वहाँ पे लोग बढ आते जा रहे है, इसी तरीके से, अगर मैं बात कर रहा हूँ कि दूसरे देशों में, बिल्कुल Australia के अंदर भी इस तरीके की scheme 2001-2013 के अंदर चलाई गई है, उसके बाद अगर मैं बात करूँ, इसराइल, इसराइल के अंदर भी, है ना, इसराइल ने भी इस policy को अपनाया है, कई बात लिए रहोगी, और डेनमार, डेनमार का आप देख सकते हो, डेनिश गवर्मेंट, डेनिश गवर्मेंट का मतलब हो डेनमार, डेनमार जहां पे अभी 14th UNHRC की कॉनफरेंस हुई थी, उनाइटेड नेशन हुमन राइट कॉनफरेंस हुई थी, जहां पे इन्हो राइट कॉनफरेंस होती है, 14th कॉनफरेंस सी याद रखियेगा, ठीक है, तो डेनिश गवर्मेंट ने भी इस तरीके की स्कीम चलाई हुई है, तो के लिए यूकि ऐसा नहीं है, अगर हम बात करते हैं, कौन सी कंट्री ने सबसे ज़्यादा refugees है, तो है तुर्की, क्योंकि मैं देखोगे, मैंट्रेनियंसी के पास वही है, तो इराग, सीरिया से होते हुए लोग, सबसे असान उनके लिए क्या पढ़ता है, तुर्की पढ़ता है, तो सबसे आधा refuse, इंडिया के अगर हम बात करें, तो इंडिया है लगभग, इंडिया के 58,000 refugees तो के लोर के होज श भारत के पास इतना खाद नहीं था, food नहीं था, food security नहीं थी कि वो उनको भी खाना खिला सके, तो 52,000 लोग कहां से हैं, शीलंका से हैं, 2520 अफगानिस्तान से भी हैं, साथी साथ अगर हम बात करें, अगर हम लोग देखें, तो third world countries, यानि कि जो least developing country है, यानि कि low income वाली countries है उसमें 66% refugees रहते हैं, अगर दुनिया में 100 refugees हैं, तो उसमें से 66% refugees third world countries में रहते हैं, third world countries कौन सी हो गई, जो कि, कल मैंने आपको बताया था, south global आपको बताया था कि नहीं बताया था, south global में अफरीका हो गया, south Asia वाली countries हो गई, इनको क्या बला जाता है, south global, ठीक है, global south में र document नहीं है, चैसा refugees होने का नुकसान क्या है, बहुत सारे नुकसान है, अगर आप कहीं के refugees हो, तो आपके पास वहां का residential address नहीं होता है, ID card नहीं होता है, आप वहाँ पे सरकार जोरा चलाई गई, कोई भी जो समात सेवा के लिए scheme होती ही, उस पे आप नहीं कोई कर सकते हो, वहां की जमीन नहीं खरीच सकते हो, वहां पे vote नहीं दे सकते हो, एक तरीके से आपके सारे अधिकार, जो उस राज्य में या उस देश के अंदर आपको मिलते हैं, उसको आप नहीं भी पूरी तरीके से उसका use, utilization नहीं कर सकते हो, क्या ही बात समझ भाई, तो आपको मैंने बात करी, और सबसे यादा कहां पे आते हैं, तुर्किया के अंदर आते हैं, आई होब कि ये सेशन आपको बहुत ही कायदे से समझ में आया होगा, इन फैक्स को आपको देख लोगे, इन जून 2023, आप बोर्ट कैरिंग एबाउट 700 refugees, कैपसाइज देंदा मेडिटेरेनियन स देखिए, यही लोग जा रहे थे वहाँ पे, फ्रांसे होते हैं यूग के अंदर, ठीक है, तो इनके पकड़ी गई थी, क्याए बात समझ में आगे, UNHCR के हेड़कोर्टर की बात करूँ, तो इसके जेनेवा के अंदर है, जेनेवा, स्विजजर लेंड के अंदर है, आई ह दो इसके के अंदर हैं, आई हुआ है, जे खकी है, यूआ के अंदर हैं, यूआ के मैं अदर हैं, झाल भाता हैं, जो बाता हैं!